Good afternoon everyone. उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और मेरे साथ साथ पढ़ाई कर रहे होंगे। आज का टॉपिक है विदाउट टाइम वेस्ट किए लेते हैं सिनोनिम्स। सिनोनिम्स का ऑलरेडी डिस्कशन मैंने मैराथन में भी किया था। अगर आप कहेंगे तो शुरुआत वाले फिर से रिवाइज कर दूंगी और अगर आप कहेंगे तो हम फिफ्टींथ नंबर से स्टार्ट करते हैं। ऑडियो वीडियो चेक कर लीजिए, क्लियर है क्या, है ना? एक बार रिस्पॉन्स दे दीजिए, ऑडियो वीडियो सब क्लियर है? ठीक है जी, स्टार्ट करेंगे आज के सिनोनिम। एक बार मैं अपने एंड से चेक कर लेती हूँ, जैसा कि डेली करती हूँ, तब तक बच्चे जुड़ जाएंगे, है ना। पता नहीं लाइव का ऑप्शन आता क्यों नहीं है बच्चों। आ, आ तो गया है लाइव। गुड आफ्टरनून, स्टार्ट करते हैं बच्चों आज का सेशन। देखिए हमने ऑलरेडी फिफ्टीन तक किया था मैराथन में। इसको मैं धीरे कर देती हूँ, ये आपका कमेंट सेक्शन में कमेंट्स देखने के लिए मोबाइल हाथ में रखा जाता है बच्चों। चलिए बेटा जी, हम लोगों ने ये तो पढ़ लिया था, तो हम क्या करते हैं ना, हम लोग पढ़ लेते हैं नंबर फोर्टीन या फिफ्टीन से ही शुरुआत करते हैं, ठीक है। फोर्टीन या फिफ्टीन से ही इसका शुरुआत कर देते हैं। फिर आपको लगेगा ना कि मैम थोड़ा रिवाइज कर दो, तो मैं लास्ट में रिवाइज कर दूंगी, <clears throat> ठीक है। हमने ऑलरेडी फिफ्टीन तक किया था। अब देखो मज़ेदार बात क्या है बच्चों, <clears throat> मज़ेदार बात देखो क्या है ना कि एक एक जब क्वेश्चन पूछते हैं तो उसमें पांच ऑप्शंस है। नोटबुक नोटबुक लेकर के बैठिए, पांच ऑप्शंस है। अगर आप पांचों ऑप्शंस के मीनिंग जान लोगे ना आसान तरीके से, तो आपके लिए क्या होगा ना कि परमुटेशन कॉम्बिनेशन लगाना थोड़ा सा आसान हो जाएगा। समझ रहे हो आप? यानी कि जब आपको मीनिंग आएंगे तो अपोजिट भी लिख सकते हो, होमोनिम्स भी लिख सकते हो एंड ऑल स्टफ। तो स्टार्ट करते हैं नंबर फोर्टीन से। नोटबुक पेन लेकर बैठिए, सारे मीनिंग लिखते जाइए, है ना। हम्म, आपको दे रखा है रिमोर्स। रिमोर्स का मतलब क्या होता है भाई? बताते जाइए साथ साथ, आ रहा है तो बताते जाइए, नहीं आ रहा है तो टाइम वेस्ट मत करिए और लिखते जाइए। रिमोर्स, पश्चाताप। पश्चाताप स्लो होता है धीरे, ठीक है, स्लो होता है धीरे। रिपेंटेंस, पछतावा। रिपेंटेंस होता है पछतावा, ठीक है। नेक्स्ट लिबरेट। लिबरेट का मीनिंग होता है किसी व्यक्ति या वस्तु को आजाद या फिर मुक्त करना, मुक्त करना, क्लियर है। नेक्स्ट हमारा वर्ड है एफिनिटी। एफिनिटी का मतलब क्या होता है भाई? लास्ट क्लास में भी बताया था। एफिनिटी सहज लगाव या फिर पसंद करना, सहज लगाव या पसंद करना, पसंद करना, ठीक है जी। अब अगर आपसे कोई पूछे इसका सिनोनिम क्या है, हम सिनोनिम्स की सीरीज कर रहे हैं, सिनोनिम क्या है इसका, तो आप क्या जवाब देंगे?
आंसर आप आराम से दे देंगे, अगर आपको चारों के मीनिंग पता होंगे ना स्टूडेंट्स तो आंसर आप आराम से दे देंगे। तो क्या देंगे आप आंसर? बिल्कुल सही कह रहे हैं बच्चे, कह रहे हैं रिमोर्स का आंसर कर दीजिए रिपेंटेंस, बिल्कुल ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फटाफट से हाथ चलते रहना चाहिए, हाथ रुकना नहीं चाहिए आप सबका, है ना। स्टेगनेंट, स्टेगनेंट क्या होता है? नॉट एक्टिव, नॉट एक्टिव, जो सक्रिय नहीं है, not active, motionless, stagnant, not active, motionless जो रुक गया है, मोशनलेस का मतलब भी होता है नॉट एक्टिव। नेक्स्ट है अनस्टेबल। अनस्टेबल होता है बच्चों अस्थिर, है ना, चलते चलते कोई चीज रुक जाना और मोशन नहीं करना ना, वो रुक जाना, तो उसको हम बोलते हैं स्टेगनेंट हो गया है। जैसे अभी ये मान लीजिए क्लास हैंग हो जाए, है ना, कुछ भी हो सकता है। इसी तरीके से मोशनलेस, चलते चलते रुक जाना। लेकिन अनस्टेबल होता है जो स्थिर नहीं है। स्थिर कैसे नहीं है? कभी आप क्लास में आ रहे हो, कभी आप क्लास को छोड़ के जा रहे हो, कभी आप दो मीनिंग लिख रहे हो, कभी आप एक क्लास ले रहे हो, कभी आप क्लास नहीं ले रहे हो, तो आप क्या हो? स्थिर नहीं हो। आपका माइंड क्या है? मेंटली आपका माइंड क्या है? स्थिर नहीं है, तो उसको हम क्या कहेंगे? अनस्टेबल, यानी कि अस्थिर। लिखा सबने? ठीक है, फिफ्टींथ का ए आंसर बिल्कुल सही दिया है बच्चों। बच्चों सारे सारे मीनिंग लिखवाऊं या नहीं लिखवाऊं? फटाफट से बोल दो, सारे मीनिंग लिखवाने हैं कि नहीं लिखवाने हैं? लिखवाने हैं ना। फिफ्टींथ का आंसर बिल्कुल ठीक है, वेरी वेल डन, बहुत अच्छे आंसर कर रहे हो बच्चों। फेटल मीन्स घातक, यस बिल्कुल, फेटल मीन्स घातक, यस, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया शिवम, वेरी वेल डन। और एक्सीडेंट का मतलब क्या होगा? दुर्घटना, एक्सीडेंट दुर्घटना, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या मिल गया भाई? Motionless. First is the right answer for this question, ठीक है, first is the right answer for this question. आगे बढ़ते हैं, एक बार आप पढ़ लो। There is a huge, there का टी मैं बड़ा कर देती हूँ। There is a huge generation dash dash void, void का मीनिंग बताना है आपको, between Arum and his grandparents. Void, basically void का मीनिंग क्या होगा ये ढूंढिए पहले तो। वॉइड का मीनिंग क्या होता है? खालीपन, अ लार्ज एम्प्टी स्पेस। वैसे वॉइड का मतलब लें तो अ लार्ज एम्प्टी स्पेस, ठीक है, जिसको बोलते हैं खालीपन, अ लार्ज एम्प्टी स्पेस, खालीपन। एक्सपीरियंस का मतलब क्या होता है? अनुभव। अरे रे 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 रे, हाँ, एक्सपीरियंस का मतलब होता है अनुभव, ठीक। ट्रेडिशन का मतलब क्या होगा बच्चों? परंपराएं, परंपराएं।
ठीक है, मेमोरी का मतलब क्या होगा, सबको पता है, याद, और गैप का मतलब अंतर। तो इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया आपको, करेक्ट आंसर क्या है, थर्ड। बहुत बढ़िया। आ जाइए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ की तरफ, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ। चलिए, the perils of smoking tobacco can never be ignored. पहले तो पेरिल्स का मतलब पता होना चाहिए ना, फिर उसका आंसर है बेनिफिट, डिलाइट, चार ऑप्शन दे रखे हैं, है ना। पेरिल्स का मतलब क्या होता है, गंभीर खतरा, ग्रेट डेंजर। लिखते जाइए, पेरिल्स का मतलब होता है ग्रेट डेंजर। पहले तो लिख लो इसका मीनिंग। पेरिल्स में मतलब great danger, G R E A T, great danger, गंभीर खतरा, ठीक है, गंभीर खतरा। अब आप आ जाइए, अब इसका मीनिंग बताइए, बेनिफिट होगा, हेजार्ड्स होगा, डिलाइट्स होगा या ह्यूमिलिएशंस होगा। डिलाइट्स क्या होता है, बेनिफिट्स होता है फायदे, हेजार्ड्स क्या होता है, ह्यूमन एक्टिविटी और कंडीशन, एक खतरनाक घटना या फिर पदार्थ, मानव गतिविधि या फिर स्थिति। हेजार्ड्स क्या होता है, हेजार्ड्स का मतलब लिख लो बच्चों, ह्यूमन एक्टिविटी और condition, a dangerous phenomenon, a dangerous, a dangerous phenomenon, a dangerous phenomenon, substance, a dangerous phenomenon यानी कि एक खतरनाक घटना। इसका मतलब हुआ एक खतरनाक घटना, ठीक है। अब डिलाइट्स का मतलब क्या होता है, किसी को बहुत खुशी या संतुष्टि देना। डिलाइट्स का मतलब क्या होगा, किसी को, किसी को बहुत खुशी, किसी को बहुत खुशी या फिर क्या देना, किसी को बहुत खुशी देना। अच्छा, ह्यूमिलिएशंस का मतलब बताइए। ह्यूमिलिएशंस, इंसल्ट, अपमान, बिल्कुल राइट कह रहे हैं बच्चे, इंसल्ट या फिर अपमान। अभी के अभी लिखते जाइए और अभी के अभी याद करते जाइए, एक एक चैप्टर पे आप पे बहुत मेहनत की जा रही है। तो अब इसका आंसर क्या हो जाएगा भाई, तो यहाँ पर इसका आंसर बनेगा थर्ड। पेरिल्स मतलब, पेरिल्स क्या होता है, स्मोकिंग कौन करता है, ह्यूमन बीइंग, है ना। और हेजार्ड्स भी क्या होता है, व्यक्तियों के द्वारा, व्यक्तियों के द्वारा क्या किया जाए, एक मतलब कि मानव गतिविधि या स्थिति होता है, ये व्यक्तियों के द्वारा होती है हेजार्ड्स। तो करेक्ट आंसर बन जाएगा इसका थर्ड।
एक लाइक बनता है ना, ये बता दो अभी तक कितने क्वेश्चन कर लिए? एक क्वेश्चन में पांच मीनिंग, राइट? एक क्वेश्चन में पांच मीनिंग। तो अगर हमने 14 से स्टार्ट किया, 14, 15, 16, 17, अगर हमने चार क्वेश्चन किए तो 4 4 जा 16, 16 वर्ड्स आपको मिले। और इसको कल पर परसों पर पांच मिनट बाद पे मत टालिए, इसको अभी के अभी याद करते हुए चलिए, ठीक है? आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है, आप करके देखिए और लास्ट ईयर के एग्जाम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाकर देखिए, आप पाएंगे कि इन्हीं में से आपके क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है? बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। बढ़ते हैं आगे। Question number 18, Rahul was sharing some of his childhood stories and they were historical. बताइए, सॉरी हिस्टोरिकल नहीं, हिस्टेरिकल लिखा हुआ है, sorry my bad. My bad का मतलब समझते हैं मेरी गलती, माय बैड। इस इडियम का मतलब होता है माय मिस्टेक, मेरी गलती, माय मिस्टेक। लीजिए बताइए इसका आंसर क्या होगा? Rahul was sharing some of his childhood stories and they were hysterical. Hysterical का मतलब होता है वेरी फनी। हिस्टेरिकल का मतलब होता है वेरी फनी। करेक्ट आंसर क्या मिलेगा? डेंजरस या फिर फनी, स्कैरी। स्कैरी क्या होता है? डरावना। डेंजरस होता है खतरनाक, स्कैरी होता है डरावना। और बोलिए कौन सा मीनिंग नहीं आ रहा? हॉरर भी होता है डरावना, दोनों सिनोनेम है, दोनों सिनोनेम हो गए आपस में। अगर स्कैरी और हॉरर की बात करूं तो ये क्या हो गया? दोनों सिनोनेम हो गए। डेंजरस होता है खतरनाक, डेंजरस होता है खतरनाक। तो करेक्ट आंसर क्या मिल गया भाई? पार्टिसिपेट करिए बच्चों, प्लीज पार्टिसिपेट करिए, आप ही के लिए सेशन लाए गए हैं। करेक्ट आंसर क्या है? फनी। फटाफट से लिखते जाइए, करेक्ट आंसर क्या बनेगा? फनी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ऑब्लिगेटरी, ऑब्लिगेटरी, हम्म, चलिए सारे मीनिंग मैं ही बता दूंगी, चलो बताने पड़ेंगे, पढ़ाना है तो बताना पड़ेगा, पहले बताना पड़ेगा फिर टेस्ट में लेंगे। ऑडियो वीडियो सब क्लियर है ना, दिक्कत तो नहीं है? सही, एकदम बढ़िया चल रही है क्लास। हम्म, चलो जिन जिन बच्चों को पीडीएफ चाहिए ना वो डेली क्लास में आएंगे, ठीक है? कंटेंट चाहिए, पीडीएफ चाहिए, डेली क्लास में आएंगे। चलिए ऑब्लिगेटरी का मतलब क्या होता है? अनिवार्य। Obligatory that you must do, that you must do, ये होता है ऑब्लिगेटरी, ठीक है? तो ऑब्लिगेटरी हो गया दैट यू मस्ट डू, तो चोजन होगा, अननेसेसरी होगा, कंपल्सरी होगा, ऑप्शनल होगा, क्या होगा? चेक करिए, सबके मीनिंग बता दूं। चोजन होता है चुना, चूजन, चोजन होता है चुना, ठीक है। कंपल्सरी क्या हो गया? अनिवार्य।
अनिवार्य। और पूछिए, ऑप्शनल पूछ रहे हैं, ऑप्शनल होता है वैकल्पिक, वैकल्पिक। अननेसेसरी होता है अनावश्यक, राइट। पांचों के मीनिंग पता चल गए। सिनोनिम देना है, समानार्थ देना है, तो ऑब्लिगेटरी का मतलब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या जाएगा, नंबर थर्ड, कंपलसरी। ठीक है, डन बच्चों, बढ़े आगे, आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। पढ़िए जरा, पढ़ लीजिए एक बार। The celebrity was inundated with birthday wishes from his admirer. लीजिए, तो यहां पर आपको इनअनडेटेड का मीनिंग बताना है, सिनोनिम बताना है। बताइए चारों में से क्या होगा करेक्ट आंसर। अच्छा साइड हो जाऊं, सॉरी। हाँ जी, अन इनअनडेटेड क्या मतलब होता है इनअनडेटेड का? ओवरफ्लो, अति प्रवाह, ओवरफ्लो जिसको हम कहते हैं अति प्रवाह, ठीक, अति प्रवाह। अब आ जाइए रिवॉर्डेड, सबको पता है रिवॉर्डेड मीनिंग है पुरस्कृत, पुरस्कृत, ये हो गया रिवॉर्डेड। नेक्स्ट क्या है? एनॉयड। ओवरवेल्म्ड होता है अभिभूत, अभिभूत मतलब कोई जरूरत से ज्यादा क्या हो जाए, अपना इमोशन जरूरत से ज्यादा एक्सप्रेस करने लगे, ओवरफ्लो, इसका मतलब भी होता है ओवरफ्लो, ठीक है। हाँ जी, एनॉयड क्या होता है? नाराज, feeling angry, annoyed, feeling angry, ठीक है, फीलिंग एंग्री। और बताइए, प्री ऑक्यूपाइड, मच, किसी चीज के बारे में बहुत अधिक सोचना या फिर चिंता करना, मच, किसके बारे में? किसी चीज के बारे में, ठीक है, ऊपर लिख देती हूं, किसी चीज के बारे में, किसी चीज के बारे में बहुत अधिक सोचना या फिर चिंता करना। प्री ऑक्यूपाइड मतलब बहुत ज्यादा अति में कोई, मच। अब बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा भाई?
बता दीजिए तो जरा क्या है करेक्ट आंसर। बच्चों लाइक तो बनता है, एक लाइक बनता है, और क्लास एंड होने के बाद आपको कितने मीनिंग्स याद हुए ये जरूर लिख कर जाइएगा आप, ठीक है, ये आपकी ड्यूटी बनती है। जिन जिन बच्चों के कमेंट्स मिलेंगे ना उनको, उनके लिए स्पेशल गिफ्ट रखेंगे। और जहां तक बात है कि जूम मीटिंग की, मैंने आ, अपनी टीम को कन्वे किया है, देखते हैं वो कुछ ना कुछ सॉल्यूशन लेकर के आएंगे, और हम चाहते हैं कि हम आपसे बातचीत करें, है ना, टू वे कम्युनिकेशन हो और हम आपसे बातचीत करें, ऐसा हमारा एक सोच रहे हैं, विचार कर रहे हैं, जो भी होगा आपको बताएंगे। क्या बच्चे करेक्ट आंसर दे रहे हैं बच्चों? हम्म, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी का जो करेक्ट आंसर बनता है वो क्या बन जाएगा? सही कह रहे हैं, overwhelmed, right, B is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कीन, डायरेक्ट ही आपसे सिनोनिम पूछा है, कीन, कीन, एक बार आप ट्राई कर लो, फिर मैं, मेरे को तो मीनिंग बताना ही है, है ना। Keen, very interested in something, इसका मतलब होता है very interested in something, very interested in something, ठीक है। अब हैप्पी क्या होता है? खुश, है ना, सबको पता है। Wild, wild in its natural state, in its, in its natural state, ठीक है, ये हो गया वाइल्ड। अब बताइए, imitate, to copy the behaviour of somebody और समथिंग, ठीक है, और हिंदी में मतलब टू इमिटेट मतलब to copy someone, to copy someone और समथिंग, किसी को कॉपी करना, किसी को कॉपी करना या किसी चीज को कॉपी करना। Enthusiastic, full of excitement, full of excitement. वैसे तो करेक्ट आंसर मेरे पास आ गया है क्वेश्चन नंबर 21 का। 21 का क्या बन जाएगा? Fourth is the right answer. Very nice, very nice, शाबाश बच्चों। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़े। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लीजिए, क्वेश्चन नंबर 22, ठीक है।
सॉरी <laughs> मैं बीच में आ जाती हूँ बच्चों, मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं साइड में खड़ी हुई हूँ, बट मैं बीच में आ जाती हूँ, माई बैड, है ना। माई बैड का मतलब क्या होता है, अभी अभी बताया था, माई बैड का मतलब क्या होता है। चलिए आ जाइए, क्वेश्चन नंबर कौन सा है, 22। परसीवियरेंस, परसीवियरेंस होता है दृढ़ता, कंटिन्यूड एफर्ट और continued effort to do something, है ना। परसीवियरेंस होता है continued, continued effort, effort to do something, लगातार किसी काम के लिए प्रयास करना। अगर आपको सिलेक्शन लेना है ना बच्चों, तो आपको लगातार एफर्ट्स डालने पड़ेंगे। एक दिन पढ़ें, एक दिन नहीं पढ़ें, सुबह पढ़ें, शाम को नहीं पढ़ें, तो उससे कुछ फायदा नहीं होगा। इससे अच्छा तो आप पढ़ाई छोड़ करके किसी और काम में लग जाइए, है ना। तो फिर ऐसा अपने आप के साथ मत करिए कि हम ये भी ना करें और ये भी ना करें। अगर कर रहे हैं तो अच्छे से करिए, नहीं तो पढ़ाई छोड़ के कुछ और करिए, है ना। ये मेरा एक ओपिनियन है, क्योंकि आधा अधूरा किया हुआ काम कोई फायदा नहीं है। स्टेड फास्टनेस, स्टेबिलिटी, स्थिरता। स्टेड फास्टनेस होता है स्टेबिलिटी, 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 ठीक है, स्टेबिलिटी, राइट। चलिए, टॉलरेंस, सहनशीलता, पेशेंस जिसको बोलते हैं, सहनशीलता जिसको कि पेशेंस बोलते हैं, राइट। डिसिप्लिन होता है अनुशासन, और हम्बलनेस होता है शील, ये भी होता है जो सहन कर पाए। डिसिप्लिन होता है अनुशासन। अब बताइए प्री परसीवियरेंस का मतलब क्या जाएगा? सही आंसर नहीं आ रहा बच्चों, जल्दी से बताओ तो जरा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत प्यारे बच्चों, जल्दी से बताओ परसीवियरेंस का करेक्ट आंसर क्या चला जाएगा फिर? यस, स्टेडफास्टनेस। स्टेडफास्टनेस मतलब कि स्टेबिलिटी, जो स्थिर हो अपने काम करने में। बहुत बढ़िया। आ जाइए क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ। मर्सी का मतलब बताना है। मर्सी भी क्या होता है? अभी तक आपने टॉलरेंस किया है ना, मर्सी का मतलब होता है फॉरबियरेंस, कंपैशन। इसके सिनोनिम लिखना चाहोगे तो क्या लिखोगे? Compassion, C O M P A S S I O N, compassion, या फिर फॉरबियरेंस, फॉरबियरेंस, ठीक है। हिंदी मीनिंग कंपैशन और forbearance, F O R B E A R A N C E. Spelling error में पूछा जा सकता है, है ना, कई बार बहुत सारे पेपर में स्पेलिंग एरर आता है, तो उसके लिए भी इसको तैयार कर लो। कंपैशन की स्पेलिंग को भी तैयार कर लो। और अगर मर्सी, कंपैशन, फॉरबियरेंस का हिंदी मीनिंग चाहिए तो होता है सहनशीलता या फिर करुणा, करुणा या सहनशीलता, ठीक है, देखो अब अब यहीं पर ही देखो, बोर्ड पर ही सहनशीलता का एक और सिनोनिम पड़ा हुआ है, है ना, एंटोनिम भी पड़ा हुआ है और सिनोनिम भी पड़ा हुआ है। हाँ राइट। क्लीमेंसी का मतलब होता है क्षमा। Somebody when he or she is being punished, kindness shown to somebody, kindness shown to somebody when he is punished. किसी को सजा देते वक्त उसको माफ कर देना, उसको बोलते हैं क्लीमेंसी, क्षमा, right. Kindness shown to somebody when he or she is being punished, ठीक है। प्लूरैलिटी, अधिकता। प्लूरैलिटी क्या होता है? एक से ज्यादा, है ना, एक से ज्यादा। State of being plural, plurality मतलब state of being plural, right. Legacy, वसीयत। Somebody dies because he she wanted you to have it, legacy, right. Clarity, clarity का मतलब the quality of being clear, the quality of being clear. तो मर्सी का मतलब भी हो गया करुणा, और पनिश करते वक्त किसी को माफ कर देना, क्षमा कर देना, तो करेक्ट आंसर क्या चला जाएगा? फर्स्ट चला जाएगा। करेक्ट आंसर क्या चला जाएगा? फर्स्ट चला जाएगा। सबके लाइक्स चाहिए और लाइक्स आए नहीं हैं बच्चों। स्टूडेंट्स 44 हैं, लाइक्स 30 हैं। मेरे से कोई गलती हो रही है क्या बच्चों? पढ़ाने में कोई कमी नजर आ रही है? पीपीटी में कोई कमी नजर आ रही है? मीनिंग्स नहीं बता रही, हिंदी इंग्लिश सब बता रही हूँ, है ना, हिंदी में भी इंग्लिश में भी। तो लाइक्स भी कितने आने चाहिए? जितने स्टूडेंट्स हैं उतने लाइक्स तो आने चाहिए। जल्दी से लाइक कर दो, ठीक है। बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 24। The audience was mesmerized by the speech delivered by the vivacious lady. Yes, आपको मीनिंग किसका बताना है, पहले तो आप वो चूज करिए। विवाशियस, विवाशियस का मतलब होता है full of energy, full of energy, lively, happy, है ना, उसको बोलते हैं विवाशियस। तो लिख लीजिए विवाशियस मीन्स, मैं यहां लिख दे रही हूं full of energy, full of energy, ठीक है, full of energy, right. Lively and happy, lively भी इसका एक एग्जाम्पल हो जाएगा, लाइवली या फिर हैप्पी, राइट। अब बताइए क्या होना चाहिए? एनर्जेटिक होना चाहिए, प्रॉस्पेरस होना चाहिए, फ्रेंडली होना चाहिए, फेयरलेस होना चाहिए? What do you think is the right answer? बताइए। एनर्जेटिक होता है वही लाइवली, लाइवली हो गया एनर्जेटिक। प्रोस्पेरस क्या हो गया? Rich and successful. प्रोस्पेरस का मतलब हो गया रिच and successful. Notebook उठा करके बैठिए, हर चीज़ आप पीडीएफ फॉर्म में लेंगे, हर चीज़ आप ऐसे आंखों से देख कर लेंगे तो फ़ायदा नहीं है। आंखों से देखना से भी हमें काफ़ी चीज़ें रिसीव होती हैं, बट आप इसको साथ के साथ लिखते भी जाइए, आपके लिए बहुत यूजफुल रहेगा, इनको याद भी करते जाइए, right. Friendly and fearless. Friendly को सब पता है कि दोस्ताना होता है, फियरलेस का मतलब होता है निडर। ट्वेंटी फोर्थ का बच्चे आंसर कर रहे हैं फर्स्ट, बिल्कुल सही कर रहे हैं भाई, बिल्कुल सही कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, वेरी वेल डन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, आ जाइए। अमेंट क्या होगा भैया? अमेंट का मतलब संशोधित करना, to change something slightly in order to make it better. To change something slightly, to change something slightly in order to make, in order to make it better. किसी चीज को संशोधित करना ताकि उसे और बेहतरीन बनाया जा सके। किसी भी चीज को संशोधित करना ताकि उसे और बेहतरीन बनाया जा सके। Rectify, to correct something that is wrong. Rectify का मतलब होगा to correct something that is wrong. अब मैं आपको इसका मतलब समझा दूं एक बार। देखो तो जरा बोर्ड पर देखो, ये ज्योति की स्पेलिंग लिख दी मैंने, ठीक है, ये ज्योति की स्पेलिंग लिख दी मैंने, राइट, और एक मैंने लिख दिया ज्योति, ठीक है। अब अब यहां पर मैंने क्या किया, समझिए आप इस बात को, ये बहुत ये कंफ्यूजेबल वर्ड्स में भी आता है, इसलिए इसको ध्यान से सुनिएगा। ये वाला ज्योति करेक्ट तो है, लेकिन मैं चाह रही हूं कि इसको और बेटर किया जाए, तो यहां पर मैंने लगा दिया Jyoti Ma'am, ताकि उनका एक्सपीरियंस को रेस्पेक्ट किया जाए, उनकी एज को रेस्पेक्ट किया जाए और उनके पढ़ाने के तरीके को रिस्पेक्ट किया जाए। तो मैंने क्या किया, ज्योति के साथ Jyoti Ma'am लगा दिया, राइट। तो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, अमेंड कर दिया, मतलब उसको चीज को और बेटर बनाने के लिए, राइट। अब यहाँ पर ज्योति है, इसकी स्पेलिंग गलत है, तो मैंने इसको पूरा क्रॉस करके इसका स्पेलिंग करेक्ट कर दिया, तो ये तो क्या हो गया, रेक्टिफाई करना। क्लियर है सारे बच्चों को? अमेंड और रेक्टिफाई का मतलब समझ में आ गया, ठीक है। आपसे किसी ने कहा चलिए अब मिलते हैं ज्योति से, वो आपको इंग्लिश पढ़ाएंगी, राइट। लेकिन एक और टीचर आए तो उन्होंने कहा कि नहीं, अब हम मिलेंगे Jyoti Ma'am से। उन्होंने क्या किया, चीज को संशोधित कर दिया ताकि इसको और बेटर बनाया जा सके, ताकि सामने वाले की पर्सनालिटी को थोड़ा रिस्पेक्ट दिया जा सके, राइट। और एक स्पेलिंग एरर था, तो क्या ये कॉन्सेप्ट समझ में आया सबको, ये बता दो। <clears throat> ठीक है, अमेंड का मतलब होता है रेक्टिफाई, ये बात बिल्कुल सही है, हालांकि डिफरेंस है, लेकिन लेकिन आपका जो क्वेश्चन है ना उसमें कोई ऑप्शन नहीं है। वर्सन का मतलब क्या हुआ? बद से बदतर हो जाना, किसी भी चीज को बद से बदतर बना देना। हार्म का मतलब हो गया नुकसान, और यहाँ पर इम्पेयर का मतलब क्या हुआ? किसी वस्तु को क्षतिग्रस्त या अधिक दुर्बल बना देना, मेक इट वीकर। इम्पेयर का <clears throat> मतलब हुआ मेक इट वीकर। हालांकि बच्चों इन दोनों शब्दों में डिफरेंस है, थोड़ा सा स्लाइटली, अमेंड और रेक्टिफाई में थोड़ा सा डिफरेंस है, लेकिन अब आपके पास वो डिफरेंस दे ही नहीं रखा तो आप क्या करोगे? ये तीनों तो कहीं ना कहीं से मिलते ही नहीं है, तो ऑप्शन क्या जाएगा? राइट आंसर जाएगा रेक्टिफाई करना। ठीक है, है ना। याद रखना बच्चों, ये क्वेश्चन जब सिनोनिम में आया है तब जाके इसका आंसर रेक्टिफाई हमने राइट किया है, बट यही क्वेश्चन कंफ्यूजेबल वर्ड्स में आ जाता है ना, तब ये कंफ्यूज करेगा आपको, तब इसका ये आंसर नहीं होगा जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया है, क्योंकि थोड़ा सा डिफरेंस तो है ही ना दोनों में, थोड़ा सा डिफरेंस है। तो इस डिफरेंस को आपको खुद थोड़ा सा अपना इंटेलिजेंस का यूज करना है, अपना विजडम का यूज करना है उस टाइम पर कि अप्रोप्रिएट आंसर क्या होना चाहिए। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 26, question number 26, impede क्या होता है बच्चों? इम्पेड का मतलब, बहुत बढ़िया बच्चे सही आंसर दे रहे हैं। To make it difficult for somebody something to move और गो फॉरवर्ड, अड़चन डालना। इम्पेड होता है to make it difficult for somebody, अड़चन, अड़चन सही लिखा है क्या बच्चों मैंने? हाँ जी, ड़ ऐसे लिखेंगे ना, अड़चन डालना, अड़चन डालना, हाँ सही लिखा है। चलो आ जाओ। रेस्पाइट का मतलब क्या होगा? A short period of rest from something that is difficult और अनप्लेजेंट। मान लीजिए कि मैंने ट्रेन में सफर किया, मैं दिल्ली गई, दिल्ली के मेट्रो पर गई और दिल्ली के मेट्रो पे बहुत ज़्यादा भीड़ है, आधा घंटा मैंने वहाँ सफ़र कर ली और बाद में मैं हाफ गई और मुझे लगा कि बस अब मुझे रेस्ट चाहिए, मतलब कि थोड़ा सा आपके आप थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट हुए और अब उस चीज़ को ओवरकम करने के लिए हमें थोड़ा सा रेस्ट चाहिए, तो इसको बोलते हैं respite. A short period of rest, एक a short period of rest from something that is difficult और अनप्लेजेंट। थोड़ी सी फुर्सत जो आपके साथ अनप्लेजेंट हुआ है, डिफिकल्ट हुआ है, उसमें थोड़ी सी फुर्सत निकालना अपने लिए। उम्मीद है ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। ठीक है, इंटेंट का मतलब होता है कुछ करने की योजना बनाना या इरादा करना, टू प्लान और mean to do something, to plan something. Intent होता है इरादा, टू प्लान समथिंग। ठीक है, हिंडर, हिंडर होता है रुकावट, हिंडर होता है रुकावट, to make it more difficult for somebody something to do something, किसी के काम में बाधा डालना। और प्रॉम्प्ट होता है इमीडिएट, बिना विलंब किए, इमीडिएट है ना, बिना विलंब किए, बिना विलंब किए। ठीक बच्चों, अब बताइए क्या आंसर होना चाहिए इम्पेड का?
बिल्कुल सही कह रहे हैं, इम्पेयर्ड का आंसर थर्ड होगा। जिन बच्चे ने फर्स्ट दिए, बच्चे फर्स्ट क्यों दे रहे हो आंसर? फर्स्ट तो कहीं से मैच ही नहीं कर रहा है ना बेटा, फर्स्ट क्यों दे रहे हो, है ना? मैंने बताया ना, मैं ट्रेन में गई, बड़ी भीड़ थी वहां पर, आधे घंटे में उसके बाद मैं आई, मेरी हालत खराब हो गई गर्मी में। अब मुझे क्या चाहिए, थोड़ा रेस्ट चाहिए। मैं सबसे कह रही हूँ बस मुझे थोड़ा सा टाइम दे दो अभी, है ना, अभी मुझसे कोई बातचीत मत करो। तो उसको बोलते हैं थोड़ी सी फुर्सत लेना। अपने डिफिकल्ट या अनप्लेजेंट, अनप्लेजेंट होता है, अनप्लेजेंट होता है अपोजिट ऑफ प्लेजेंट। प्लेजेंट मतलब जो आपको अच्छा नहीं लग रहा, अप्रिय लग रहा है, उससे आप थोड़ा सा, थोड़ी देर के लिए ब्रेक ले लें, है ना बच्चों। तो थोड़ा सा समझ कर चलिए। टायरेनी, टायरेनी का मतलब क्या होगा भाई? Tyranny, the cruel and unfair use of power by a person or so small group to control a country or state. मतलब कि कोई आप पर रूल करे, कोई आपको डोमिनेट करे, पूरे कंट्री को कोई जबरदस्ती डोमिनेट करने की कोशिश करे, तो उसको हम बोलते हैं टायरेनी। क्लियर है? जनता पर जुल्म करना जो पुराने जमाने में होता था, आजकल तो आप लोग बहुत मतलब भाग्यशाली हैं, हम सब बहुत बहुत लकी हैं कि आज की डेट में हमें बहुत अच्छा एनवायरनमेंट मिला है। नेक्स्ट है कंपैशन। कंपैशन अभी मैंने बताया था, करुणा। सोशल होता है सामाजिक, है ना, we all are social beings, हम एक दूसरे के बगैर हमारा जीवन मुश्किल है, हम सोशल बीइंग्स हैं। हम कहें ना कि मैं दुनिया में किसी से बात नहीं करूंगा, मुझे अब किसी की जरूरत नहीं है, मैं अकेले सिलेक्शन ले लूंगा, तो भाई ऐसा नहीं है, हम सब सोशल बीइंग्स हैं। तो सोशल होता है सामाजिक। ऑटोक्रेसी, ऑटोक्रेसी होता है एक तंत्र जो एक ही व्यक्ति अपना पूरा शासन चलाना चाहता है। तो बताइए राइट आंसर मिल गया आपको टायरेनी का, ठीक है। हाँ, डिस्कॉर्डेंस का मतलब होता है मतभेद, लैक ऑफ अग्रीमेंट। आपने कुछ और कहा, मैंने कुछ और कहा, हम दोनों की बातों में क्या है, लैक ऑफ अग्रीमेंट है, या फिर कंसिस्टेंसी, लैक ऑफ कंसिस्टेंसी है, मतभेद है, तो उसको बोलेंगे डिस्कॉर्डेंस, है ना, डिस्कॉर्डेंस। करेक्ट आंसर क्या दे रहे हैं बच्चे? ट्वेंटी सेवेंथ का सी, बिल्कुल राइट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Plausible, no plausible explanation that you can believe, तर्कसंगत, that you can believe, that you can believe, ठीक है, that you can believe. और बिलीव में लास्ट क्लास में भी बताया था, स्पेलिंग में आई ई होता है, believe, I E V E, E, E pronounce करता है ये, ठीक है। अब बताइए, no plausible explanation could be found for her disappearance. हाँ जी, लीगल क्या होगा, कानूनी, जस्ट मतलब अभी, यूजलेस मतलब बेकार, क्रेडिबल मतलब that you can believe, again that you can believe, जिस पर भरोसा किया जा सके, जिस पर भरोसा किया जा सके। तो करेक्ट आंसर क्या मिल गया, फोर्थ।
बहुत बढ़िया, शाबाश। आ जाइए ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन पर, पढ़ लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन्थ। बहुत बढ़िया। Wrathful, wrathful, full of और कैरेक्टराइज्ड बाय इंटेंस एंगर, तीव्र क्रोध। रेथफुल होता है तीव्र क्रोध, ठीक है। Full of, full of intense anger, intense anger मतलब कि तीव्र क्रोध। अब बताओ, एमिएबल तो फ्रेंडली होता है, है ना, एमिएबल होता है फ्रेंडली, जो कोई बहुत फ्रेंडली हो, ठीक है, या फिर कोई भी चीज़ क्या हो, बहुत प्लेजेंट हो। प्लेजेंट की स्पेलिंग भी आपको समझाई थी, स्पेलिंग एरर में पूछी जाती है, जिस भी एग्जाम में स्पेलिंग एरर आती है। क्या आंसर कर रहे हैं बच्चे? कॉर्डियल भी फ्रेंडली होता है, प्लीज्ड होता है संतुष्ट, फ्यूरियस होता है वेरी एंग्री, यस फ्यूरियस होता है वेरी एंग्री, बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। ट्वेंटी नाइन्थ का आंसर हो जाएगा fourth. Very well done Shilpa, very well done Shilpa, Anita, Preeti, बहुत बढ़िया एवरीबॉडी, बहुत बढ़िया। अभी देखो लाइक्स कितने हुए, थर्टी एट लाइक्स हुए हैं और फिफ्टी प्लस बच्चे हैं, बड़ी नाइंसाफी है। हाँ जी, क्या हो गया, कर दो लाइक, क्या तकलीफ है। हाँ जी, पीडीएफ फ्री, पढ़ाना फ्री, है ना, और अभी आपकी जूम मीटिंग्स लेकर के आपके साथ वन ऑन वन कॉन्वर्सेशन करेंगे ताकि आपकी प्रॉब्लम्स को जान करके, आपके पेन एरियाज को जान करके सारे टीचर्स वैसा एफर्ट्स कर सकें, एफर्ट्स डाल सकें, राइट। सब कुछ तो फ्री, एक लाइक तो ये तो फ्री में नहीं है, उसके लिए बड़ी मेहनत हो रही है। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया नहीं था क्या? आ जाओ क्वेश्चन नंबर थर्टी एथ। अच्छा बीच में मैं आप लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहूंगी एक चीज की तरफ। ये है हमारा होली ऑफर, दिखाई दे रहा है सबको? होली हंगामा ऑफर बाईस मार्च से पांच अप्रैल तक फतेह बैच पर chandigarh jbt PRT, प्राइस है ट्रिपल नाइन रुपीज, ठीक है। इस पर मैं आपका ध्यान ले जाना चाहूंगी, राइट। आपका एक मिनट का समय लूंगी, मुझे पता है कि आपका समय बहुत कीमती है। और हाँ जी, एनरोल कैसे करना है? एग्जाम sd campus, ये एग्जाम sd campus पे जाना है। ये देखिए वेबसाइट दे रखी है इन्होंने, है ना, वहां पर आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी है। डिटेल्स फिल करने के बाद आपको ये chandigarh jbt प्राइमरी टीचर ये सारे बैचेस मिल जाएंगे और आपको अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है, ठीक है।
बेटा जी पीडीएफ आपको टीम दे देगी, है ना, ठीक है। और मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगी एग्जाम बूस्टर की तरफ। Chandigarh exam JBT NTT exam booster, paper से पहले दस पेपर अगर आपको चाहिए तो वन नाइन्टी नाइन रुपीज में आप इसको एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आ जाते हैं हमारे क्वेश्चन पर। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबने मुझे सुना। आज ही क्वेश्चन नंबर थर्टी पर, क्वेश्चन नंबर थर्टी फटाफट से बेटा जी। द फर्स्ट जो सेंटेंस होता है ना उसका फर्स्ट लेटर कैपिटल होता है। टाइपिंग एरर हो सकती है तो इसके लिए ज्यादा आप परेशान ना हो, है ना, टाइपिंग एरर पॉसिबल है। The promise made by the old minister were fulfilled. Old तो सबको सिंपल है, रिसेंट, रिसेंट क्या होता है, जो हाल ही में होता है, है ना। कॉन्टेम्प्रेरी क्या होता है भाई, रिसेंट जो हाल ही में होता है। कॉन्टेम्प्रेरी uh, क्या होता है, belonging to the same time, belonging to the same time, ठीक है, belonging to the same time. Aged वृद्ध हो गया, वर्नल हो गया ताजा, अप्रोप्रिएट, ठीक है, ताजा। तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा बच्चों इसका? बिल्कुल ठीक है, aged is the right answer, दे दिया था सबने पहले ही। कोई बात नहीं राधेश्याम जी, कोई बात नहीं, पढ़ लो बस, ठीक है, कोई बात नहीं। मैं तो कहूंगी सही लाइक कर दो, फिर भी ना करो तो कोई दिक्कत नहीं है बच्चों, फिर भी पढ़ना, फिर भी मेरी ब्लेसिंग्स आपके साथ हैं, है ना। आप खूब खुश रहिए, खूब तरक्की करिए। मेरे से जो भी आपको हेल्प चाहिए, बच्चे ना रोज आते हैं और रोज नई नई बच्चे पूछते हैं मैडम आप कौन हो, मेरा नाम ज्योति नागपाल है, सीधा गूगल पर जाओ और मेरा नाम सर्च कर लो। बेटा मैं रोज रोज यहाँ अपना इंट्रोडक्शन देने लगूंगी ना बेटा जी, तो फिर पढ़ाएंगे कब, है ना। ये सब नहीं, बस रोज रोज नहीं हो गया था, पहले दिन बता दिया था। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर थर्टी फर्स्ट पर आ जाओ बेटा। कंसेंसस, हम्म कॉन्सेंसस, सर्वसम्मति, agreement among a group of people, agreement, agreement among a group of people, agreement among a group of people, ठीक है। अब बताइए क्या होना चाहिए इसका आंसर? हाँ जी, फटाफट से मीनिंग बता दें। बिल्कुल, एक्सेप्टेंस होता है स्वीकार करना, अग्रीमेंट होता है समझौता, समझौता, डिसिसिव होता है निर्णायक या अंतिम, डिसिसिव होता है निर्णायक या अंतिम, मेकिंग समथिंग सर्टेन और फाइनल, डिसिसिव होता है जो चीज फाइनल हो, ठीक है। म्यूचुअली, आपस, आपस में, मतलब जो आपसी सहयोग होता है ना, जैसे अभी हम लोग आपस में बातचीत करके देख लेते हैं कि कहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है, है ना।
हाँ जी ठीक है बेटा, इंग्लिश पढ़ लो, इंग्लिश पढ़ लो अभी तो। हाँ जी, क्या करेक्ट आंसर जाना चाहिए? आ नहीं रहा है आंसर। यस, अग्रीमेंट सही आंसर जाएगा ना बेटा, म्यूचुअली नहीं जाएगा, अग्रीमेंट सही करेक्ट आंसर जाएगा। आ जाइए question number 32। The essayist's sole intention was to baffle his readers. अपने रीडर्स को बैफल करना चाहता था, तो क्या चाहता था वो? अपने रीडर्स को बैफल करना चाहता है। बैफल होता है to confuse somebody very much, to confuse somebody very much, है ना। बैफल का मतलब होता है to confuse somebody very much, to confuse somebody very much. अब एनॉय का मतलब क्या होगा? एनॉय नाराज करना ना, नाराज करना। स्कोल्ड मतलब डांटना, पजल मतलब किसी को कंफ्यूज करना, पहेली होता है, पजल का मतलब होता है पहेली, और इन्फ्लुएंस का मतलब होता है प्रभाव। जैसे कि आप पर भी किसी ना किसी का प्रभाव तो होगा ही, इन्फ्लुएंस का मतलब क्या हो जाएगा? प्रभाव हो जाएगा। गुड आफ्टरनून तान्या, कैसे हो? हाँ जी, अब करेक्ट आंसर दे रहे हैं बच्चे, कह रहे हैं मैडम बैफल का जो करेक्ट आंसर है आप पजल कर दो, बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। आ जाओ क्वेश्चन नंबर 33 में। क्वेश्चन नंबर 33 में the students have decided to conspire to steal the test paper. Conspire, conspire होता है to agree together specially secretly. Conspire होता है कि कुछ सीक्रेट्स बना लेना, टू डू समथिंग रॉन्ग, कुछ गलत करने के लिए कुछ सीक्रेट्स, प्लानिंग्स तैयार, प्लानिंग, प्लॉटिंग, कुछ गलत करने के लिए ना, एक साथ सहमत होने के लिए विशेष रूप से, गुप्त रूप से कुछ गलत, बुराई या अवैध करने को हम कहते हैं कॉन्स्पायर। इनैक्ट का मतलब होता है to pass a law. Enact का मतलब होता है to pass a law, right, to pass a law, to pass a law, L A W, ठीक है। असिस्ट होता है सहायता करना, मॉडरेट होता है उदारवादी, मॉडरेट उदारवादी, उदारवादी। असिस्ट होता है हेल्प करना। प्लॉट का मतलब क्या होगा? प्लान आउट और मेक अ मैप, योजना बनाना। अब बताइए क्या होगा? योजना बनाना। अब नियर बाय आंसर कौन सा जा रहा है बच्चों, बताओ तो जरा। 33 का बी बता रहे हैं बेटा, 33 का बी कैसे होगा राजेश, पूजा? कॉन्स्पायर होता है षड्यंत्र रचना, कुछ इलीगल करना, प्लानिंग करना, प्लॉटिंग करना, कुछ ना कुछ बनाना। तो प्लानिंग प्लॉटिंग तो है ही नहीं, असिस्ट तो हो गया किसी की मदद करना, और ये एक पॉजिटिव वर्ड है, जबकि कॉन्स्पायर एक नेगेटिव वर्ड है। याद रखो कुछ वर्ड पॉजिटिव और नेगेटिव के हिसाब से भी, तो प्लानिंग प्लॉटिंग, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर जाएगा फोर्थ, योजनाएं बनाना, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या चला जाएगा? फोर्थ जाएगा बच्चों, असिस्ट करना नहीं होगा, ये असिस्ट करना बिल्कुल भी नहीं जाएगा इसका आंसर। क्लियर है?
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इनहेरेंट। बच्चों इनहेरेंट होता है जो जन्मजात हो, शुरुआत से ही हो, बाय बॉर्न हो, है ना। तो जो चीज पहले से ही हो, जन्मजात हो, उसको हम बोलते हैं इनहेरेंट। अंतर्निहित मतलब पहले से ही आत्मा में बसी हुई है। दैट इज बेसिक और permanent part of somebody something and then that can not be removed, जिसे रिमूव नहीं किया जा सके और जो बहुत बेसिक हो और बहुत परमानेंट हो। इंक्रीज का मतलब बढ़ोतरी होता है, कंक्लूजन का मतलब निष्कर्ष होता है, सुपरफिशियल का मतलब होता है, सुपरफिशियल होता है स, मतलब सतही, आ, बोलते हैं ना बहुत बनावटी, मतलब ऊपर ऊपर का, मतलब उसमें कोई बहुत क्या बोलते हैं एक्चुअलिटी नहीं होती है, बस सतही होता है। हम्म, क्या आंसर दे रहे हैं? बिल्कुल ठीक है भाई, इनहेरेंट का फर्स्ट आंसर बिल्कुल राइट है, 34 का फर्स्ट आंसर। बहुत बढ़िया, 50 बच्चे हैं, लाइक्स आए हैं 50, क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, thank you so much, God bless you all, मेरी ब्लेसिंग्स हैं आपके साथ, है ना, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बिलीफ, बिलीफ, हम्म, बहुत बढ़िया। बिलीफ का मतलब क्या होता है बच्चों? बिलीफ का मतलब भी होता है आस्था, भरोसा, प्रॉमिस होता है वादा, फेथ होता है आस्था, है ना। तो बिलीफ का मतलब भी विश्वास, फेथ का मतलब भी विश्वास, सिस्टम का मतलब प्रणाली, रिलीजन का मतलब धर्म। तो क्या करेक्ट आंसर आना चाहिए? बिल्कुल, तो इसका बिल्कुल सही आंसर है सेकंड, करेक्ट, बहुत बढ़िया। खुश रहिए बच्चों, खूब तरक्की करो, खूब आगे बढ़ो, है ना, जीवन में खूब खूब आगे बढ़ो। A lot of blessings to all of you. चलिए नेक्स्ट, हाँ जी, the next move of the opponent was anticipated. ये आपने कोटेशन मोटिवेशनल कोट्स में बड़ा सुना होगा, एंटिसिपेटेड। पता है किसी को मीनिंग या बताएं फटाफट से? हाँ जी, कौन सा क्वेश्चन है बेटा? Thirty six, thirty six, anticipated, hmm, to expect something to happen. Anticipated का मतलब होता है टू, क्या कह रहे थे बच्चे? अभी पढ़, अभी पढ़ा नहीं है, रुक जाओ, क्या लिख रहे हो? To expect something to happen. एक मिनट मैं आंसर कर दूं बच्चों, फिर जवाब देती हूँ आपके क्वेश्चन का। एंटिसिपेटेड क्या होता है? To accept something to happen, यानी कि प्रत्याशा, किसी चीज की उम्मीद लगाए रखना। सस्पेक्टेड का मतलब होता है संदेह, है ना। प्रेडिक्टेड का मतलब क्या होगा? भविष्यवाणी। ड्रीडेड का मतलब क्या होगा? भयानक। फॉरगॉटन, भूल जाना। करेक्ट आंसर क्या होगा बताओ तो जरा? प्रेडिक्टेड। करेक्ट आंसर क्या होगा? Predicted. Predicted is the correct answer for this question. आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, question number 37। The way Sheetal imparts knowledge to her students is really praiseworthy. Imparts क्या होता है? किसी चीज को डिलीवर करना, इम्पार्ट्स होता है to pass information knowledge, to pass information, to pass information या फिर हम कह सकते हैं knowledge, टू पास इंफॉर्मेशन या फिर knowledge, राइट। चलिए, टू पास इंफॉर्मेशन या फिर knowledge. तो फिर जब पास करना है तो transmit is the right answer ना, transmit is the right answer. सारे क्वेश्चन, डिस्क्लोज का मतलब होता है खुलासा करना, एक्सप्लोज, एक्सपोज का मतलब होता है उजागर करना, है ना, उजागर करना, ठीक। डिस्क्लोज का मतलब होता है खुलासा करना, ठीक है, खुलासा करना। एडमिट्स का मतलब क्या हो जाएगा, मानते हैं, एडमिट करना। 55 बच्चे और 54 लाइक्स, एक बच्चा रह गया, लाइक कर दो, एक ही बच्चा रह गया, लाइक कर दो, क्या नाराजगी है मेरे से। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 39। अब मैं आपको कोई हिंट नहीं दे रही हूँ बेटा जी, अब इसमें कोई हिंट नहीं दे रही हूँ, अब भैया आप बताओगे मुझे। मैं साइड हो जाती हूँ, ये लो, मैं वेट कर रही हूँ आपके क्वेश्चन के आंसर का। आ जाओ, दो जरा answer, no hint at all. आपको दिया मैंने एक मिनट और आपका समय शुरू होता है अब, और आपका समय शुरू होता है अब। कोई लाइफलाइन नहीं लेनी है बेटा, खुद ही आंसर करना है, no lifeline, no lifeline. Hmm, answer आना शुरू हुए हैं। 39 का डी, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। तो आज के विजेता कौन है? राजेश, पूजा, अक्षय गलत, शिवम गलत। बेटा इन सबका मीनिंग लिखो तो जरा जल्दी से मीनिंग लिखो। लाइटिंग अप, लाइटनिंग अप का मतलब होता है किसी वस्तु को प्रकाश या रंग से चमकाना, प्रकाशित करना, है ना, प्रकाशित करना, किसी चीज से मतलब चमकाना, रोशनी लाना, रंग भरना, ठीक है। एनलाइटनिंग का मतलब होता है संचारित करना, संचारित। मेस्मराइजिंग और ट्रैफिकिंग, ट्रैफिकिंग का मतलब होता है उजागर, ट्रैफिकिंग का मतलब होता है उजागर, ठीक है। इल्यूमिनेटिंग का मतलब होता है एज इट इज चमकाना, किसी भी चीज को प्रकाशित करना। मेमोराइजिंग, मेस्मराइजिंग तो होता है जैसे बोलते हैं ना वाओ बहुत बढ़िया, मेस्मराइजिंग मतलब इसको मैं कहीं भूल नहीं सकता, मतलब चमका नहीं रहे हैं, but this is sort of feeling, ये एक तरीके की फीलिंग है बेटा जी, है ना, जो जो फीलिंग हम एक्सप्रेस करते हैं, बट यहाँ फीलिंग एक्सप्रेस करने की बात नहीं आई है, एग्जैक्टली वर्ड पूछा गया है, तो illuminating is the correct answer for this question. क्या 39 क्वेश्चन समझ में आया बच्चों को? मेस्मराइजिंग क्या होता है बच्चों? It is a kind of feeling, है ना, इसको हम देख नहीं सकते, हम दूर से इसको देख नहीं सकते, बट हाँ इसको महसूस कर सकते हैं, ठीक है। चलिए बिल्कुल राइट। आ जाइए क्वेश्चन नंबर 40 में। He gave a concise explanation of the company's retirement plan. Concise क्या होता है? Brief, B R I E F. अब देखो यहाँ पर आई ई, ई फिर से ई का साउंड आ रहा है, राइट। बार बार बताती हूँ, स्पेलिंग एरर में भी पूछते हैं। टू थिंक केयरफुली। अच्छा नेक्स्ट क्या है? कंसाइज हो गया, ओके। क्लियर, क्लियर भी क्या होता है? बिल्कुल साफ सुथरा। वर्बोस होता है यूजिंग और containing more words than are needed, बेवजह फालतू के शब्दों का यूज करना जिसकी कोई जरूरत नहीं है, है ना। यूजिंग और containing more words that are needed. Sharp होता है तीखा, टर्स होता है संक्षिप्त, टर्स का मतलब भी होता है संक्षिप्त, ब्रीफ। अब बताओ करेक्ट आंसर क्या होगा? वर्बे, वर्बोस तो होता है बहुत ज्यादा शब्दों का यूज करना, राइट। तो फोर्टीएथ क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो गया? टर्स। बहुत बढ़िया। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। बहुत बढ़िया, वेरी वेल डन, शाबाश बच्चों, गॉड ब्लेस यू। आ जाइए question number 41। Never teach your child to flout the rules and regulations of their educational institution. बहुत ही बढ़िया question. F L O U T, flout. Flout का मतलब होता है उल्लंघन करना, टू रिफ्यूज और टू रिफ्यूज टू ओबे और एक्सेप्ट समथिंग, उल्लंघन करना। अब उल्लंघन करना का मीनिंग कौन सा होगा? उल्लंघन करना का मीनिंग कौन सा होगा? 41। अच्छा इसमें मीनिंग सेम दे दिए हैं क्या? ये सही नहीं है बेटा क्वेश्चन, इसको, इसको मैं चेक करूंगी, ये सही नहीं है कुछ। फोर्टी, 42 पर आ जाओ। ऑब्सीन, बेटा इसको चेक करूंगी मैं एक बार, है ना। ऑब्सीन 42। अच्छा ऑब्सीन का मतलब क्या होता है बच्चों? ऑब्सीन होता है अश्लील, ठीक है, repulsive to the sense of decency, अश्लीलता बोलते हैं। डर्टी होता है साफ, कॉलीग्स होता है सहकर्मी, और सस्पेंड होता है निल-, निलंबित। प्रेजुडाइज क्या होता है? किसी व्यक्ति या वस्तु पर हानिकारक प्रभाव होना। तो ऑब्सीन का मतलब क्या हो गया? डर्टी, मतलब डर्टी होता है गंदा, सॉरी डर्टी साफ नहीं होता, डर्टी होता है गंदा। मैंने कुछ डर्टी साफ ही बताया था, मतलब जो साफ नहीं होता, जो साफ नहीं होता, गंदा होता है, obscene. First is the right answer, ठीक है। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 43। 42 का डी बिल्कुल ठीक था। 42, 43 पर आ जाइए। पॉन्डर, पॉन्डर, बहुत बढ़िया, शाबाश बच्चों। What is the meaning of ponder here?
पॉन्डर होता है किसी भी चीज पर गंभीरता से सोचना। जैसे आप लोगों ने कहा कि मैडम एक बार बातचीत करनी है तो उस पर गंभीरता से सोच करके टीम को आपके लिए इनपुट्स दिए गए, तो पॉन्डर का मतलब होता है किसी भी चीज को गंभीरता से सोचना। अब बताओ, और ब्रीफ का मतलब होता है संक्षिप्त, कॉन्टेम्पलेट का मतलब ही होता है किसी भी चीज को गंभीरता से सोचना। अच्छा, इसको क्या पढ़ेंगे? इसको पढ़ेंगे साय। इसको पढ़ते हैं साय। साय का मतलब होता है सांस, साय का मतलब होता है सांस, और हेजिटेट का मतलब होता है संकोच करना, संकोच करना। तो यहाँ पर जो पॉन्डर का मतलब है वो है कॉन्टेम्पलेट, किसी भी चीज को गंभीर रूप से सोचना, किसी भी चीज को गंभीर रूप से सोचना, पॉन्डर बोलेंगे उसको। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, 44। अब अगेन मैं थोड़ा सा ब्रेक लूंगी, मतलब आपको आधे मिनट का टाइम दूंगी और आप इस क्वेश्चन का आंसर देंगे और आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। कोई लाइफलाइन नहीं है, मैं अमिताभ बच्चन भी नहीं हूँ, है ना, लेकिन फिर भी हॉट सीट पर बैठे हैं आप सब। क्यों? क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट पेपर है, आपके करियर को बनाने वाला पेपर है। बहुत बढ़िया। और जरा मुझे काउंट करके बताओ, 17 से लेकर के 44 इंटू 4 हमने किए तो कितने वर्ड्स कर लिए? मैथ्स बताओ तो जरा, किसकी मैथ्स अच्छी है? ये दोनों क्वेश्चन के आंसर दे दो तो जरा। हम्म, क्या आंसर आ रहा है बच्चों? अच्छा, बच्चों का आंसर आया है और बड़ा ब्यूटीफुल आंसर आया है, एरोनियस। इरोनियस का मतलब क्या होगा भाई? इरोनियस अशुद्ध, नॉट करेक्ट। इसका मतलब होता है नॉट करेक्ट, है ना। अगर ये नॉट करेक्ट है तो फिर क्या आना चाहिए? नॉट करेक्ट, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं, इनएक्यूरेट। अच्छा, सो टेबल का मतलब सबको पता है, उपयुक्त, इनआर्ट और इनएक्यूरेट मतलब जो सही ना हो, ल्यूसिड का मतलब होता है स्पष्ट और सेंसिटिव का मतलब होता है तुनक मिजाज, है ना। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर 45 की तरफ।
72 बच्चे, क्या बात है। लाइक्स कितने हैं बच्चे? 72, लाइक 67 कर दो फटाफट से लाइक। चलो आ जाओ, करेक्ट आंसर दे दो तो जरा। 159, यस, बहुत बढ़िया पूजा, बहुत बढ़िया। इंस्टिल्ड का मतलब बताना है, कितना अच्छा मीनिंग है। हिंट दे दूं आपको, हिंट दे दूं, किसी के मन में कुछ बैठाना। जैसे आपके मन में सबने डर बैठा रखा है कि वोकैबुलरी याद करना मुश्किल है, मुश्किल है, मुश्किल, मुश्किल कुछ नहीं है बेटा। किसी के मन में कुछ बैठा देना, तो मन में कैसे आप किसी के कुछ बैठाते हैं? जब आप उसको करेक्ट काउंसलिंग देते हैं। तो इंस्टिल्ड का मतलब होता है किसी के मन में कुछ बैठा देना। तो अब इसका करेक्ट आंसर ढूंढो क्या होना चाहिए। देखिए नेग्लेक्टेड मतलब कि किसी को नजरअंदाज कर देना। फिर टुक आउट, टुक आउट का मतलब होता है किसी को निकालना। ऑब्टेन एन ऑफिशियल डॉक्यूमेंट और सर्विस मतलब निकालना। स्टॉप्ड का मतलब होता है रोका हुआ। इन इनकलकेट, इनकलकेट का मतलब भी होता है किसी के मन में कुछ बैठा देना। तो करेक्ट आंसर क्या गया? 45 का करेक्ट आंसर बता रहे हैं डी। यस, चलिए आ जाइए क्वेश्चन नंबर 46। चलो अब है आपके क्वेश्चन आंसर लेने की बारी। 45 तक आज हमने किए, अब है आपके क्वेश्चन आंसर लेने की बारी। किसी का कोई सजेशन, सुझाव, कुछ कहना चाहते हैं, कुछ एडिशनली किसी को कोई हेल्प चाहिए तो बताइए। अब आपके बोलने की बारी है और जूम कॉल के लिए भी रखेंगे। कोई कोई कुछ कहना चाहता है तो बता दीजिए, बताइए। अभी तक मैं ही बोले जा रही थी, अब आप अगर कुछ कहना चाहते हैं तो बताइए। कोई कुछ कहना चाह रहा है? No comments. मैम पंजाबी की क्लास लेकर आ, बेटा पूरा मैसेज नहीं लेकर आए, नहीं है पंजाबी की क्लास बेटा, मुझे पता नहीं है आपका, ये मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया है और मैं पहुंचा दूंगी। मैम आपकी वॉइस बहुत प्यारी है, थैंक यू सो मच। क्यों मेरा गाना सुना था क्या मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर? गाना सुना था आपने? मुझे नहीं लगता। अच्छा मैम प्लीज़ और मैराथन करवा दो, करवाएंगे, रोज एक घंटा आओ। पीडीएफ ना मिले तो आ, बताना मुझे, है ना? पीडीएफ मैं भेज रही हूँ, ना मिले तो बताना। और बताओ मैम आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, बहुत बहुत शुक्रिया बेटा जी, बहुत बहुत शुक्रिया। बस आप अच्छा पढ़ लो, जो हेल्प चाहिए सीधा आपको बोलने का मौका दूंगी, आप जो बोलोगे वो हेल्प मेरे थ्रू आपको ये टीम पहुंचा देगी। मैं बहुत डेडिकेटेड एडुकेटर हूं बच्चों, 18 इयर्स का एक्सपीरियंस रखती हूँ, नेशनल इंटरनेशनल पढ़ाती हूँ। गूगल पर मेरा नाम सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा, बहुत सारे इंटरनेशनल अवार्ड्स लिए हैं मैंने, ठीक है। तो आपको एक लाइन अच्छी खासा आपको डिटेल मिल जाएगा, ठीक है। चलिए एंड कर दूं सेशन बेटा, कुछ इंपॉर्टेंट है तो बताओ ना। मेरी आवाज़ अच्छी है, क्वेश्चन तो बेटा एग्जाम में आएगा ही नहीं, है ना। Thank you so much, God bless you all. खुश रहो, खुश रहो, खुश रहो, हजारों करोड़ों बार आपको बहुत सारी परमात्मा खुशियां बख्शे, ठीक है। चलिए कल मिलते हैं, और आज ये सारे वर्ड्स याद कर लेना, और इसका परमुटेशन परमुटेशन कॉम्बिनेशन बैठाना पड़ता है। अगर अपोजिट पूछे तो अपोजिट बता दो, सेम पूछे तो सेम बता दो, होमोनेम्स और आपको वो भी कराने हैं ना, वो भी कराएंगे। चलिए बहुत बढ़िया बच्चों, मिलते हैं कल के सेशन में। टिल then मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए, गॉड ब्लेस यू ऑल। फटाफट से सारे वर्ड्स याद कर लेना, कल मिलेंगे तीन बजे। बाय बच्चों, टेक केयर। अच्छा हाँ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ, प्लीज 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 रुक जाओ, प्लीज रुक जाओ। एक बात और, क्लास खत्म होने के बाद, वहां से एंड होने के बाद फिर कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स लिखना, सेशन कैसा था। अभी जो आप इनपुट्स देते हो वो दिखाई नहीं देते, लास्ट के कमेंट्स में दिखाई देते हैं, ठीक है। चलो bye, <laughs> thank you, thank you बच्चों, ठीक है, एंड कर दे रही हूँ। लाइव टेस्ट कराना है, हाँ ये हुई ना काम की बात बेटा। Live test, live test, live test देखती हूँ, बात करती हूँ टीम से, ठीक है, देखती हूँ, लेट्स सी, है ना। और भी कोई इनपुट्स हो तो बेटा आप देना, है ना। कोशिश करेंगे कि आपके एग्जाम में आपको बहुत।